परिचाय अलग अलग बहुत से प्रकार है हां किता बहुत से पशू सिर्फ पौधों को जैसे खास या पौधों की पत्यों को खाते हैं जबकि कुछ पशू पशू को ही खा लेते हैं बड़ी मचली छोटी मचली को खा लेती हैं शिडिया कीडे मकोडों को खाती हैं सर्प मेंड़कों को खाते हैं और कुछ कीड़े मरे हुए पशों का शरीर खाते हैं। लेकिन जब हम इसे नस्दीक से देखते हैं तो पाते हैं कि प्रित्वी पर उपस्थित सभी चीवचन्तु भोजन के लिए प्रत्यक्ष अधवा अप्रत्यक्ष रूप से सूर्य पर ही निर्भर होते हैं। के रूप में शाकाहारी जीवों को खा लेते हैं। इस तरह हम देखते हैं कि ये सूर्य की ही उर्चा है जो पौधों और पशों को भोजन प्रदान करती है। को समझ सकेंगे। फोलजोईक पोशन के विभिन चरणों को जान जाएंगे। मनुष में पोशन को समझ सकेंगे। पाचन तंत्र के विभिन अंगों के बारे में जान जाएंगे। मुखद्वार, मुखगुहा, ग्रसनी, ग्रासनली, हमाशय, छुद्रांत, ब्रहदांत्र और गुदा की सनजना तथा कारे प्रणाली को समझ सकेंगे। विभिन पाचन ग्रंथियों का पता लगाईए। पशुओं के रसायन विज्ञान का अध्ययन करें। पशुओं के प्रकार भोजन के आधार पर सभी पशुओं को तीन समुहों में विभाजित किया जा सकता है। शाकाहारी, मांसाहारी, सर्वाहारी जैसा कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं, वो पशुओं जो सिर्फ पौधों को खाते हैं, शाकाहारी कहलाते हैं। वे घास, पत्तियां, अनाच, फल या विरिक्ष की चाल खा सकते हैं। उदाहरन बकरी, गाए, भैस, ठेड, हिरन, उंट, गधा, बैल, हाथी, बंदर, गिलहरी, खरगोश, तिढधा और दर्याई घोडा। ठीक उसी तरह वो पशू जो सिर्फ दूसरे जीवों को खाते हैं, मांसाहारी कहलाते हैं, जैसे शेर, चीता, मेढख, गिध, किंग फिशर, छिपकली, भेडिया, सर्प और बाज। इनके अलावा वो पशू जो पौधों और पशू दोनों को खाते हैं, सर्वाहारी कहलाते हैं, उधारण, मनिश्य, कुत्ता, कौवा, गोरईया, भालू, मैना और चीती। होलो जाइक पोशन, होलो, संपून जोइक और पशू, वो पोशन जिसमें ठोस या द्रव कार्बनिक पदार्थों का अंतर ग्रहन किया जाता है। होलो जोइक पोशन में पांच चरण होते हैं, अंतर ग्रहन, पाचन, अफशोशन, समत्व, मलत्याग। अंतर ग्रहन में भोशन को खाया जाता है, यह भोशन के आकार और अंतर ग्रहन के लिए अंगी क्रित संदचना पर निर्भर करता है। अमीबा में अंतर ग्रहन कूट पादों की साहता से, पैरा मीश्यम में सीलिया की साहता से, हैड्रा में तंतूओं की साहता से, कीडों में मुक भागों की साहता से, मेटकों और छिपकलियों में उतिक्षेपनिये जेवा की साहता से, तथा मनुष में हाथों की साहता से होता पाचन वह प्रक्रिया है जिसमें जटिल, बड़ी आकरिती वाले तथा अघुलनशील कार्बनिक बहुलक जिनका विसरण नहीं हो सकता है, सरल, छूटे तथा घुलनशील कार्बनिक एकलकों जिनका विसरण हो सकता है, उसमें तूट जाते हैं. कार्बनिक पदार्थ जैसे प्रोटीन, वसा और जटिल कार्बोहाइडरेट, अमीनो अमल, मोनो शुकर, फैटी एसिड इत्यादी यह प्रक्रिया पाचक रस्मे उपस्तित, पाचक एंजाइमों की उपस्तिती में होती है, जो पाचक गरंतियों से स्रावित होते हैं. अफशोशन वह प्रक्रिया है, जिसमें विसरित हो सकने वाले पोशक पदार्थ आहार नली की भित्ती को पार करके लसिका में प्रवेश कर जाते हैं. अफ्शोशन में भौतिक प्रक्रियाएं जैसे विसरन और परासरन तथा सक्रिये प्रक्रियाएं जैसे गुलुकोज और अमीनो अमलों का सक्रिये परिवहन दोनों होती हैं। समत्व एक उप्चई प्रक्रिया है जिसमें साधारण पोशक पदार्थ उपाप्चई प्रक्रिया से गुजर कर पुना प्रोटीन, पॉली सेक्राइड और वसा जैसे जटिल और बड़े जैवणों का निर्माण करते हैं। यह नए बने हुए बड़े जैवणों प्रिथी और शरीर के उत्तकों की मरमत में सहायता करते हैं। मलत्याग वह प्रक्रिया है जिसमें भोजन का वह भाग शरीर से निकल जाता है जो पच्चता नहीं है। वह सारा भोजन जो हम खाते हैं हमारे शरीर में नहीं पच्चता है। भोजन का एक भाग शरीर में ही बचा रह जाता है जिसका उप्योग शरीर द्वारा नहीं किया जा सकता। इसलिए यह भाग शरीर के मल के रूप में अलग हो जाता है। मनुश में पोशन मनुष्यों में पोशन उसके पाचक तंत्र द्वारा होता है। मनुष्य के पाचक तंत्र के विभिन अंग निम्न हैं। मुखद्वार, मुखगुः, ग्रस्नी, ग्रासनली, हमाशय, छुद्रांत्र, ब्रेदांत्र, मलाशय, गुदा। मुखद्वार, मुखद्वार एक अनुप्रस्त छिद्र होता है, जो चलनशील ओष्टों से घिरा होता है। इसका मुख़कार अंतर ग्रहन है। मुखगुः, मुखगुः में दो मुख सनचनाएं होती हैं, जीवा और दांत। जीवा एक मोटी, पेशिये और उतक्षेपणिये सनचना है, जो मुखगुः के तल पर स्थित होती है। जीवा पर स्वाद कलिकाएं होती हैं, जो भोजन का स्वाद लेने में, भोजन और लाला रस को मिलाने में, तथा भोजन को निगलने में सहायता करती हैं। दांत मनुष के दोनों जबडों में होते हैं। दांत जबडे की हड़ियों में बने, कोटरों में धसे होते हैं। एक वयस्क मनुष में 32 दांत यानी प्रतियक जबडे में 16 दांत होते हैं। दांत चार प्रकार के होते हैं। क्रिंतक दांत, शवदंत, अगरच वर्णक और चरवर्णक। प्रतियक जबडे में चार क्रिंतक दांत होते हैं। ये तेजधार, छैनी के आकृती के और शाकाहारी भोजन को गाटने तथा टुकडे टुकडे करने के लिए होते हैं। प्रतेक जबडे में दो शवदंत होते हैं. ये तेजधार, कृपान की आकृति के और मांसाहारी भोजन को चीडने के लिए होते हैं. प्रतेक जबडे में चार अगर चर्मवर्नक दांत होते हैं. ये बड़े और कस्प आकृति के तथा चबाने और पीशने के लिए होते हैं. प्रतेक जबडे में छे चरवर्णक दांथ होते हैं ये बड़े और कस्प आकरिती के तथा चबाने और पीशने के लिए होते हैं ग्रस्नी ग्रस्नी एक कीब जैसी आकरिती होती है जहां भोजन और वायू एक दूसरे को पार करते हैं इसमें दो छिद्र होते हैं कंट द्वार कंट और श्वास नली में खुलता है। गलेट ग्रास नली में होती है और भोजन निकलने के दौरान खुलती है। ग्रास नली ग्रास नली पाचन तंद्र का एक लंबी, संक्री और नलीदार भाग है। यहां गर्दन और ग्रसनी से अमाशय में खुलती है। यहां क्रमा कुंचन द्वारा भोजन का परिवहन करती है। अमाशय एक मोटा पेशिय और जे की आकरिती का थैला होता है, जो उपरी उदर के बाए भाग में स्थित होता है। अमाशय भोजन के मंतन और पाचन में सहायता करता है। अमाशय में भोजन का तीन घंटे तक मंतन होता रहता है, जिसके कारण भोजन छोटे-छोटे टुकडों में तूट जाता है और एक अर्ध ठोस पेस्ट बनता है। अमाशय की भित्ती में तीन नलीदार क्रंथियां होती हैं, जिनसे जठर रस स्रावित होते हैं। जठर रसों में मुख्यता तीन पदार्थ होते हैं, HCL यानी पेपसिन, एंजाइम और श्लेम। HCL की उपस्तिती के कारण पेपसिन, एंजाइम अमलिये होता है और प्रोटीनों का पाचन शुरू कर देता है। श्लेम अमाशय की भित्ती को उसी के द्वारा स्रावित HCL अमल से बचाता है। अमाशय की पेशिय भित्ती, भोजन और जठर रसों को एक दूसरे में मिश्रित करने में सहायता करती है। शुद्रांद्र शुद्रांद्र आहार नली का सबसे बड़ा भाग होती है। एक वयसक मनुष में यह लगभग 6.5 मीटर लंबी होती है। यह बहुत संक्री होने के कारण शुद्रांद्र कहलाती है। शुद्रांद्र तीन भागों में विभाजित होती है। ग्रहनी, जेजुनम और इलियम। शुद्रांद्र वयस्थान है जहां भोजन पूरी तरह से पच जाता है और उसका अफशोशन प्रारंब हो जाता है। इसमें दो गरंतियों से स्रावित होने वाले रस आते हैं यकृत और अगनाशय यकृत से पित श्रावित होता है जो एक हरा, पीला, लवण युक्त चारिये द्रफ होता है जो वसा का 25 करण अथवा उन्हें तोड़ने में सहायता करता है इसलिए अमाशय से आया हुआ अमलिय के भोजन यहां पित द्वारा ख्यारिये हो जाता है और वसा भी छोटी-छोटी बूंदों में तूट जाती है अगनाशय से अगनाशयी रस स्रावित होता है जिसमें एमाईलेज, ट्रिपसिन और लाइपेज होते हैं एमाईलेज मंड को तोड़ता है जबकि ट्रिपसिन प्रोटीन को लाइपेज 25 गृत वसा को तोड़ता है ब्रिहदांतर ब्रिधांतर क्षुतरांतर की तुलणा में छोटी और चौड़ी होती है यहां कोलन में चाने वाले भाग और मलाशय में विभाजित होती है यहां मल के निर्मान और उसके अस्थाई भंडारण में सहाय अधिक्तम कशेरूकियों में कोलन पाचन तंत्र का आखरी भाग होती है। शरीर से बाहर निकलने से पहले यहाँ ठोस पदार्थों में से जल तथा लवन अफशोशित कर लेती है। मलाशय ब्रहदांत्र का 6-8 इंच लंबा भाग होता है। यहाँ ठोस अफशिष्टों का तब तक भंडारण किये रहता है जब तक वो गुदा द्वारा शरीर से बाहर नहीं निकल जाते हैं। गुदा गुदा धड़ के आधार परिस्थित होती है और पाचन तंत्र के अफशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालने का काम करती है। पाचन ग्रंथिया, इन अंगों के अत्रिक्त कुछ पाचन ग्रंथिया भी होती हैं, जो पाचक एंजाइमों को स्रावित करती हैं, ये पाचक ग्रंथिया हैं, लालारस ग्रंथिया, जठर ग्रंथिया, यक्रेथ, अगनाशय, आंत्रिये ग्रंथिया, मनुष्य में लालारस गरंथियों के तीन युक्म होते हैं इनसे लालारस या लार स्रावित होती है जिसमें पांचक, एंजाइम, टाइलिन, अथवा, लारिये, एमाईलेच होता है लालारस नलिकाएं मुख गुहा में खुलती है जठर गरंथियां जठर गरंथियां अमाशे की भित्ती में होती हैं और जठर रस स्रावित करती है यक्रित यक्रित उदर के उपरी भाग में दाई और इस्थित लाल भूरी लोब्यू लेटिड गरंथि है जिससे पितरस स्रावित होता है अगनाशे अमाशे के ठीक पीछे स्थित पीले रंग की गरंथि है जिससे अगनाशे इरस स्रावित होता है अगनाशे इनलिका के द्वारा अगनाशे इरस चुद्रांतर तक पहुँशता है आंत्रिय ग्रंथियां आंत्रिय ग्रंथियां चुद्रांतर की भित्ती में स्थित होती है और इनसे आंत्रिय रस स्रावित होता है जिससे सककस एंटेरिकस भी कहते है मनुष्य के पाचन तंद्र में कारे करने वाले एंजाइम लाला रस में लारिये एमाईलेज होता है जो मंड को शरकरा में तोड़ देता है HCL की उपस्तिती में पैपसिन प्रोटीन का पाचन करता है पैपसिन अमलिय माध्यम में ही सक्रिय हो पाता है यकृत यानी पित्ताशे का पित्त वसा का पाचन करके उसे फैटी एसिड में तोड़ देता है यह भोजन को ख्षारिय माध्यम में परिवर्तित कर देता है M.I.L.H. मंड को पचाता है अगनाशे से ट्रिपसिन प्रोटीन को पचाता है अगनाशे से लाइपेज पाईसी कृत वसा को तोड़ता है अगनाशे से दातों का क्षय दातों के क्षय के कारण दंत वल्क और दंत धातु धीरे धीरे मलाइम हो जाते हैं जब जीवाणू शरकरा को पचा कर अमल का उत्पादन करते हैं तो वो अमल दंत वल्क के लवन को नश्ट कर देता है और दातों का क्षय प्रारंब हो जाता है भोजन कड़ों के साथ साथ बहुत से जीवाणू भी दातों की सतह पर चिपक जाते हैं और दातों पर मैल के रूप में जम जाते हैं जिसे प्लाग कहते हैं लार अम्ल को प्रभावहीन करने के लिए दादों की सतह तक नहीं पहुँच सकती क्योंकि दाद प्लाक से घिरा होता है। भोजन के बाद ठीक से दाँट साफ करने से जीवाड़ों द्वारा अम्ल का उतपादन शुरू करने से पहले ही प्लाक हड़ जाता है। यदि उपचार नहीं किया जाता है, तो ये आती सूक्ष्म जीवाणों मसूणों को संक्रमित कर सकते हैं, तथा सूजन पैदा कर सकते हैं. क्या आप जानते हैं? मनुश में वर्मी फोर्म, एपेंडिक्स, क्षुद्रांत्र और व्रिहदांत्र के जोड़ परिस्थित एक अफशेशी न लिका है. वर्मी फोर्म, एपेंडिक्स की लंबाई का बढ़ना और उसका सूजना एपेंडिसाइटिस कहलाता है. जट्रिये पाचन में लगने वाला समय भोजन की प्रकृति पर निर्भर करता है. कार्बोहाइडरेट के पाचन के लिए यह एक से दो घंटे का होता है, जबकि वसा के पाचन के लिए पाँच से छे घंटे का होता है. सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं. विशम पोशी जीव अपना भोजन स्वयम नहीं बना सकते और अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर रहते हैं. पोशन में भोजन का प्रियोग होता है और इसमें अंतर ग्रहन, पाचन, अफशोशन, समत्व और मलत्याग जैसे चरण होते हैं. अमीबा सर्वहारी और होलोजोईक है. अमीबा भोजन का अंतर ग्रहन कूठ पादों की सहता से भोजन को घेर कर करता है. अमीबा में पाचन अंता कोशिकिये तथा खाद्दे रिक्तिका के अंदर होता है. मनुष की आहर नली मुखगोहा, ग्रस्नी, ग्रास नली, क्षुद्रांत्र, व्रहिदांत्र और गुदा से बनी होती है. मनुष के दाथ हेट्रोडोंट होते हैं. भोजन आहर नली में क्रमा कुंचन गति द्वारा नीचे उतरता है. मनुष की पाचन ग्रंथियां में तीन युक्म लाला रस ग्रंथियां, जठर ग्रंथियां, यकृत, अगनाशय और आंत्रिये ग्रंथियां होती हैं. पाचन ग्रंथियों से पाचक रस स्रावित होते हैं, जिसमें पाचक एंजाइम होते हैं. कार्बोहाइड्रेट का पाचन मुक गुहा में ही प्रारंब हो जाता है, जबकि प्रोटीन और वसा का पाचन अमाशय में प्रारंब होता है. पाचन चुद्रांद्र में पूरा हो जाता है, चुद्रांद्र में ही भोजन का अफशोषन भी होता है. दातों का क्षय स्ट्रेप्टो कोकस म्यून टेंस जिवानू द्वारा होता है जो शरकरा युक्त भोजन में किडवन करता है और कार्बनी कमलों का उत्पादन करता है